हाय एवरीवन, सो हम यहाँ पे जितने भी आपके kiran publication में जो आपके क्वेश्चंस हैं, ठीक है, एमसीक्यूज, उनको कंप्लीट करने वाले हैं। और ये कंप्लीट सीरीज़ होगी जिसमें आपकी एक ही वीडियो में मैं पूरे के पूरे जितने भी आज तक के मॉडर्न HISTORY के क्वेश्चंस आए हैं वो सारे हम कंप्लीट करेंगे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहला क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछा गया है, When Mahatma Gandhi was arrested, who among the following to cover the leadership of salt Satyagraha? Mahatma Gandhi ji को जब अरेस्ट किया गया था, इनमें से कौन थे जिन्होंने लीडरशिप जो है सॉल्ट सत्याग्रह की संभाली? सबसे पहला यहाँ पे आपको एक बात याद रखनी है कि जब सॉल्ट सत्याग्रह के बारे में बात करें, सॉल्ट सत्याग्रह जो है ये आपका कब आया? 12 मार्च 1930 को। अंडर द किस मूवमेंट, एक मूवमेंट था आपका civil disobedience movement. Civil disobedience movement का मतलब क्या होता है, जिसमें एक इंडिविजुअल जो होता है, एक पर्सन जो होता है, वो आपकी गवर्नमेंट के खिलाफ, उनके कानूनों के खिलाफ लड़ता है। और महात्मा गांधी जी ने 1930 के करीब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के तहत साल्ट सत्याग्रह जो है वो आपका लॉन्च किया। अब यहाँ पे महात्मा गांधी जी को अरेस्ट कब किया गया? मई के करीब अरेस्ट किया गया था। इसमें उनका साथ देने वाले कौन थे? वो थे आपके अब्बास त्याबजी। अब्बास त्याबजी जी के बारे में अगर बात की जाए, अब्बास त्याबजी के बेसिकली अगर आप देखोगे, इनको हम बोलते हैं grand old man of Gujarat, right. Grand old man of Gujarat बोलते हैं। और इन्होंने महात्मा गांधी जी का साथ दिया। जब महात्मा गांधी जी को अरेस्ट किया गया तो इन्होंने सॉल्ट सत्याग्रह की जो है आपकी आगे सारी लीडरशिप जो है वो संभाली। ये chief justice of Gujarat high court भी थे आपके। तो यहाँ पे एक और बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, वो है सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भी महात्मा गांधी जी के साथ एक लीडरशिप खेली थी, लीडरशिप संभाली थी। वो लीडरशिप थी बरदोली सत्याग्रह की। अब यहाँ पे दो बातें याद रखनी है कि जो बरदोली सत्याग्रह था ये आपका आया कब था? 1928 में, और वहाँ पे जो मेन लीडर थे वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब वहीं पर वल्लभ भाई पटेल को सरदार का टाइटल भी दिया गया था, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे जो सरदार है, सरदार का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है लीडर। और ये टाइटल देने वाले कौन थे? वो थे आपके महात्मा गांधी जी। और वहाँ पे जो औरतें थी, जो लेडीज़ थी, उन्होंने ये आपका टाइटल जो है वल्लभ भाई पटेल को दिया। तो यहाँ पे हमें इस क्वेश्चन में बहुत सारे पॉइंट समझ में आए। पहला ये कि हमारा जो सॉल्ट सत्याग्रह है वो लॉन्च कब हुआ। दूसरा ये कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बरदोली सत्याग्रह लीडरशिप में आपका काम किया 1928 में। तीसरा ये Abbas Tyabji grand old man of Gujarat है और इन्होंने जब महात्मा गांधी जी अरेस्ट हुए तो उनका साथ दिया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, in which session of the Congress, इनमें से कौन सा सेशन है कांग्रेस का जिसने डिमांड की पूर्ण स्वराज और ये एक्सेप्टेड हुआ as a aim of the Congress. देखो पूर्ण स्वराज दो चीजें होती हैं, एक होता है स्वराज, एक होता है पूर्ण स्वराज। पूर्ण स्वराज का मतलब क्या होता है? पूर्ण स्वराज का मतलब होता है कंप्लीट इंडिपेंडेंस। स्वराज का मतलब क्या होता है कि हमारे द्वारा गवर्नमेंट जो है आपकी चलाई जाएगी। अब हमारे यहाँ पे अंग्रेज आए थे, अंग्रेज अपनी गवर्नमेंट चला रहे थे और वो बीच बीच में क्या करते थे कि चलो थोड़ी बहुत रियायतें दे देते थे, बट हम क्या चाहते थे कि हमें पूरी पूर्ण आज़ादी मिले। तो यहाँ पे जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है इसने कौन से सेशन में ये डिमांड की? अगर आपको नहीं पता इंडियन नेशनल कांग्रेस क्या है, ये एक तरीके की संस्था थी जिसको इस्टेब्लिश किया गया कब, 1885 के करीब, ठीक है। अब इसने पूर्ण स्वराज की मांग कब की? पूर्ण स्वराज की मांग जो है इन्होंने लाहौर के सेशन में की। हर साल एक सेशन होता था, इस सेशंस में वो कुछ ना कुछ आपका डिसाइड करते थे कि कैसे अंग्रेज़ों के खिलाफ जो है लड़ना है। तो ये जो सेशन था, ये सेशन हुआ आपका 26 जनवरी 1930 के करीब। अब इस सेशन में क्या था कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है इसने पूर्ण स्वराज की मांग की और ये जो सेशन है ये आपका लाहौर के पास हुआ था। इसी सेशन में एक बहुत आ, बहुत इंपॉर्टेंट बात ये है कि जवाहरलाल नेहरू जी ने पहली बार जो है आपका इंडियन फ्लैग जो है वो फ्लर किया था। सेकेंड बात ये है कि जब आप बात करते हो जैसे 26 जनवरी 1929 को ये वैसे सेशन हुआ था, बट 26 जनवरी 1930 को हमने पहली कंप्लीट इंडिपेंडेंस जो है वो आपकी मनाई थी। मतलब एक बार हमने आज़ादी जो है एक तरीके से उसको 29 को ईयर को याद करते हुए हमने आज़ादी का दिन बनाया था। और इसीलिए अगर आप इंडियन पॉलिटी में जाते हो, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जाते हो, तो 26 नवंबर 1949 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कंप्लीट हो जाता है। बट हम इस कॉन्स्टिट्यूशन को लागू कब करते हैं? 26 जनवरी 1950 को, यानी कि इन फोर्स में कब लेकर आते हैं, ये हम इसी दिन को याद करते हुए लेकर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूर्ण स्वराज की मांग हमने कब कहाँ पे की? आपके लाहौर के सेशन में, रावी रिवर के पास, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन अगर आप देखोगे, क्वेश्चन कहता है who was a leader of the Bardoli Satyagraha. इनमें से कौन थे जो लीडर है? मैंने पहले ही क्वेश्चन में आपको बताया कि जब आप बरदोली सत्याग्रह के बारे में बात करते हो तो जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, इन्होंने जो है आपका बरदोली सत्याग्रह जो है ये लॉन्च किया। बरदोली सत्याग्रह था क्या? बरदोली सत्याग्रह जो है, बरदोली एक तरीके का स्टेट है जो कहाँ पर है आपका? गुजरात में, ठीक है, गुजरात इंडिया में। ब्रिटिश पीरियड के टाइम पर यहाँ पर मेजर एक रिवोल्ट हुआ था जिसमें औरतें और कह लो काफ़ी ज़्यादा फ्लड्स वगैरह से वहाँ पे गुजरात सफ़र कर रहा था।
और इसके कारण जो है क्रॉप प्रोडक्शन जो आपकी खेती बाड़ी होती है वो काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर गई। फार्मर बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल ट्रबल्स में आ गए, बट जो गवर्नमेंट थी वो टैक्स रेज कर देती है थर्टी परसेंट से। अब वो टैक्स रेज कर देती है तो लोगों को बुरा लगता है, भाई हम आगे ही कर रहे हैं, तो इसीलिए ये सत्याग्रह जो है होता है और इसमें सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है वो आगे आते हैं। याद रखिए बरदोली सत्याग्रह कब होता है? 1928 में। राइट, नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है हमारा, एक सेकेंड, चलिए अगला क्वेश्चन कहता है go back to the Vedas, this call is given by, right. Go back to the Vedas ये कॉल जो है किसके द्वारा दी गई? ऑप्शन दिए गए हैं रामकृष्ण परमेश्वर, विवेकानंदा, ज्योतिबाई फुले या दयानंद सरस्वती। देखो go back to the Vedas जो है इसका मतलब क्या है, वेदास का मतलब क्या होता है? जैसे आपने बहुत बार सुना होगा हिंदुइज्म में चार वेदास होते हैं, एक आपका ऋग्वेद होता है ना। अब ऋग्वेद को हम ओल्डेस्ट वेद कहते हैं। ये वेद क्या होते हैं जो हमारे कल्चर के बारे में बताते हैं। अब स्वामी विवेकानंद, जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी हैं, उन्होंने ये बात बोली थी। उन्होंने ये बोला कि जो हिंदूज होते हैं उनका मेन जो रूट्स होते हैं उनके रिलीजन में होते हैं, राइट। दैट इज वाई उन्होंने ये बोला कि भाई आपको जो है दोबारा से वेदास को एक तरीके से देखना चाहिए मेनली समझने के लिए। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर आएगा वो आएगा Dayanand Saraswati ji. Fourth will be the right answer. अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है नाखोली। ये आपका क्वेश्चन जो है 1997 में एसएससी में आया। नाखोली इज सिचुएटेड इन, कहाँ पर ये सिचुएटेड है? ऑप्शन दिए गए वेस्ट बंगाल, बांग्लादेश, त्रिपुरा, बिहार। तो बेसिकली नाखोली के बारे में क्यों पूछा गया, रीज़न इसका मेन ये है कि नाखोली एक तरीके का डिस्ट्रिक्ट है जो कि साउथ ईस्टर्न बांग्लादेश में पड़ता है। और अगर आप यहाँ पे बात करो उस वक्त क्या हुआ था कि महात्मा गांधी जी वहाँ पर गए थे, कुछ वहाँ पर चार मंथ्स तक वो करीब रहे थे और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे पीस और हारमोनी लाने के लिए काम किया था, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुस्लिम्स और हिंदू में एक तरीके से लड़ाई झगड़ा चल रहा था। तो ये जो नाखोली है ये है कहाँ पे? बांग्लादेश में। सिंपल सा क्वेश्चन था, बस महात्मा गांधी जी वहाँ पर ठहरे थे इसलिए ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, महात्मा गांधी जी जो है was first arrested during the satyagraha in the year. ठीक है, अब महात्मा गांधी जी पहली बार फर्स्ट अरेस्टेड कब हुए during in the in the year satyagraha. देखो जब महात्मा गांधी जी के बारे में बात आती है ना, तो महात्मा गांधी जी एक बैरिस्टर थे।
मतलब वकील थे आप कह लो, एक अब्दुल्ला नाम की कंपनी होती है, उनका केस सॉल्व करने के लिए वो साउथ अफ्रीका जाते हैं। जैसे ही वो साउथ अफ्रीका जाते हैं वहाँ पे उनको पता लगता है कि इंडियंस के साथ बहुत बुरा व्यवहार हो रहा है, इंडियंस जो है एक तरीके से उनके साथ भेदभाव हो रहा है, इसके लिए वो लड़ाई करते हैं, राइट। और वहाँ पर कुछ ऐसा होता है जैसे एक एक्ट पास होता है, इसके अगेंस्ट उन्होंने सत्याग्रह लॉन्च करते हैं और उसी सत्याग्रह के दौरान वो अरेस्ट होते हैं पहली बार। तो 1908 के करीब उनको अरेस्ट किया जाता है जब वो साउथ अफ्रीका में होते हैं। भारत में आके तो बहुत बार होते हैं, बट यहाँ पर पहली बार अरेस्ट होते हैं, ये आपको याद रखना है, वो है 1908 का समय। 1917 का समय भी महात्मा गांधी जी के जीवन में बहुत ही इंपॉर्टेंट समय होता है, क्योंकि 1917 के समय में महात्मा गांधी जी के द्वारा चंपारण सत्याग्रह जो है ये आपका लॉन्च होता है। आगे चलकर जानेंगे कि चंपारण सत्याग्रह जो है वो आपका क्या है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, देखिएगा, What was the basis of transfer of power of India on the 15th August by? देखो सबसे पहले तो यहाँ पर ऐसा क्यों था कि ब्रिटिशर ने 15 अगस्त को ही हमें जो है सारी की सारी पावर संभाली, कोई कोई और दे कोई और दिन क्यों नहीं डिसाइड किया गया भारत की आज़ादी के लिए? इसका मेन रीजन ये था कि एनिवर्सरी थी उस वक्त सरेंडर ऑफ जापानीज आर्मी, ठीक है, जापानीज आर्मी माउंटबेटन ने सरेंडर, जापानीज आर्मी ने आ, आपके माउंटबेटन के आगे सरेंडर किया था। दैट इज वाई इस, इसी दिन जो है आपका जो है माउंटबेटन ने ये चीज़ डिसाइड की, because it was a second anniversary of the Japan surrender, right. Next हमारे पास आता है permanent revenue settlement of Bengal was introduced by. देखो सबसे पहले तो यहाँ पे जब हम बात करते हैं परमानेंट रेवेन्यू सेटलमेंट सिस्टम, इसका मतलब क्या होता है, अब इसको बहुत ध्यान से समझना। अब यहाँ पे आपके जैसे ब्रिटिशर्स हैं, ठीक है, और एक समझो ये आपके किसान हैं। अब इसको हम मॉडर्न हिस्ट्री में ना किसानों को हम क्या कहते हैं, पीजेंट्स। अब होता क्या था कि जो ब्रिटिशर्स होते थे ये क्या करते थे, ब्रिटिशर्स आपका जो है पीजेंट से एक तरीके से आपका टैक्स लेते थे, है ना। अब ये टैक्स क्यों लेते थे, ज़मीन में जो वो आपका क्रॉप वगैरह उगाते हैं। अब इसके लिए वो डायरेक्टली आपका एक तरीके से टैक्स नहीं लेते थे, बीच में एक मिडिल पर्सन होता था, वो मिडिल पर्सन कौन होता था, ज़मींदार। अब ये ज़मींदार कौन होते थे, वो लोग होते थे जो काफ़ी ज़्यादा गांव में अमीर होते हैं। अब ज़मींदार क्या करता था, कुछ परसेंटेज अपने पास रख लेता था टैक्स की, और थोड़ी बहुत परसेंटेज जो है वो ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देता था। बट इसमें मेजरली जो एक्सप्लॉइट होते थे वो कौन होते थे, किसान, क्योंकि उन्हें पूरी देनी पड़ती थी, बीच में ये मिडिल पर्सन खा जाता था।
अब हुआ क्या, ईस्ट इंडिया कंपनी को भी इससे नुकसान होना शुरू हो गया, यानी कि ब्रिटिशर्स को भी इससे नुकसान होना शुरू हो गया। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, ये सोचा कि इस मिडिल पर्सन को परसेंटेज देने की बजाय इसको सैलरी ऑफर की जाए और इसको कुछ पैसा दिया जाए और इसको ये बोल दिया जाए कि इतना पैसा, यानी कि अगर मैंने इसको बोल दिया कि ज़मींदार भाई तुझे एक लाख रुपया हर महीने मुझे देना ही देना है, जैसे मर्जी कर, तो मेरे पास एक फिक्स्ड रेवेन्यू आना शुरू हो जाएगा, है ना, और मुझे कोई चिंता नहीं होगी, मेरे पास इतने पैसे आने ही आने हैं। तो इसी को हमने क्या बोला, एक तरीके से परमानेंट रेवेन्यू सेटलमेंट सिस्टम। अब ये परमानेंट रेवेन्यू सेटलमेंट सिस्टम जो है, सबसे पहले आपको याद रखना है आया कब था, ये आया था 1793 में, राइट। अब ये किसके द्वारा लाया गया था और कहाँ पे आया था, ये दो बातें और याद रखनी है। 1793 में ये आया था और इसको लाया गया था कहाँ पर, बंगाल में, और साथ ही साथ किसके द्वारा लाया गया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। तो यहाँ पर fourth will be the right answer, right. Next question के बारे में बात करते हैं, the father of extremist movement in India. अब यहाँ पर एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट का मतलब क्या है, देखो हमने पीछे ही अभी एक बात की कि जब हम एक इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में बात करते हैं, है ना, इंडियन नेशनल कांग्रेस को इस्टेब्लिश किया गया कब, 1885 में। अब इसके जो पहले लीडर्स थे ना, जो पहले लोग थे, वो काफ़ी ज़्यादा कह लो एक तरीके से नरम स्वभाव के थे। वो ब्रिटिशर्स के साथ कैसे लड़ते थे कि जैसे उन्होंने कोई डॉक्यूमेंट बनाया, पिटीशन वगैरह साइन की, मतलब गवर्नमेंट के तरीके से उन, उनके साथ लड़ा जाता था। बट क्या हुआ, जैसे जैसे धीरे धीरे भारत में एजुकेशन आनी स्टार्ट हुई, या कह लो कि लोग अवेयर होना स्टार्ट हुए कि ब्रिटिशर्स उनके साथ क्या कर रहे हैं, वैसे वैसे लोगों लोगों में थोड़ा सा गर्मपन आना शुरू हो गया कि ये सीधे तरीके से नहीं मानेंगे। तो हुआ क्या, एक 1905 में एक ऐसी घटना होती है जिसको आप बोलते हो बंगाल का विभाजन। बंगाल को विभाजित कर दिया जाता है, डिवाइड कर दिया जाता है। उसके बाद कुछ करीब दो साल के बाद 1907 में एक सूरत के सेशन में इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो लीडर्स हैं, ठीक है, वो दो भागों में बट जाते हैं, मतलब दो अलग विचारों में ग्रुपिज्म हो जाता है। एक को आप बोलते हो एक्सट्रीमिस्ट और एक को आप बोलते हो मॉडरेट। हिंदी में हम इनको बोलेंगे एक्सट्रीमिस्ट को हम बोलेंगे गरम दल और मॉडरेट में हम इनको बोलते हैं नरम दल। अब एक्सट्रीमिस्ट लीडर वो होते थे जो सीधा नहीं ब्रिटिशर से लड़ते थे, वो सीधा का सीधा एक तरीके से आ, कह लो कि आपका तेज़ी से, मतलब तीखे तौर से लड़ते थे। तो the father of extremist movement in India ये कौन है? तो एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट इन इंडिया जो है भारत में अगर आप देखोगे वो है आपके बाल गंगाधर तिलक।
राइट। बाल गंगाधर तिलक को जो है आपका माना गया एक्सट्रीमिस्ट मूवमेंट के लिए कि जो है इन्होंने पहली बार जो है ये आपका स्टार्ट किया, राइट। चलो ये बात हो गई। एक और चीज़ इनका याद रखना, कई बार क्या होता है कि फुल नेम पूछ लिया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है मॉडर्न HISTORY में। आ, इनका फुल नेम होता है केशव गंगाधर तिलक, राइट। और कई बार आ, ये भी पूछ लिया जाता है कि फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट ये किसको बोला गया, तो ये भी आपके बाल गंगाधर तिलक ही थे, father of Indian unrest, right. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आता है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है थ्रू विच प्रिंसिपल और device did Gandhi ji strive to bridge economical inequalities. देखो सबसे पहले तो इकोनॉमिकल इनइक्वालिटीज का मतलब क्या होता है, इकोनॉमिक्स जो होती है ना वो रिलेट होती है किससे, मॉनेटरी चीज से। मॉनेटरी का मतलब क्या है कि यहाँ पर पैसे से रिलेटेड है ना, अमीर और गरीब, poor and rich, poor and rich. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे पुअर एंड रिच का मतलब यहाँ पे क्या है कि सपोज मैंने बोला कि महात्मा गांधी जी किस तरीके से पुअर एंड रिच को भगाना चाहते हैं। महात्मा गांधी जी का कहना ये था कि जो अमीर लोग हैं अगर उनको थोड़ा सा पैसा और दे दिया जाए, ट्रस्टशिप दे दी जाए, तो वो गरीब लोगों की हालतों को सुधार सकते हैं। और इसी को ट्रस्टशिप थ्योरी जो है बोला गया, जिसमें उन्होंने एक तरीके से सोशल इकोनॉमिकल फिलोसफी रखी महात्मा गांधी जी की, कि एक तरीके से ट्रस्ट के ऊपर हम ट्रस्ट करें, राइट। तो एक ट्रस्टशिप थ्योरी थी, ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, इतना बहुत है। तो यहाँ पे third will be the right answer. Okay, next बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक सेकेंड। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास जो है वो आपका आता है, ये इलेवेंथ क्वेश्चन हमारे पास आएगा, है ना, राइट। इसको सेट कर लिया जाए। तो अगला क्वेश्चन कहता है कि अगर आप महात्मा गांधी जी के बारे में बात करें, है ना, तो महात्मा गांधी जी को ये इंस्पिरेशन कहाँ से मिली, किसकी, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की। अब मैंने अभी आपको बताया कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट क्या होता है, जिसमें एक जिसमें इंडिविजुअल जो हैं वो सरकार के बनाए हुए नियमों को नहीं मानते। तो महात्मा गांधी जी को पढ़ने का बहुत शौक था, तो महात्मा गांधी जी ने एक अमेरिकन ऑथर की जो है आपके एसेज पढ़े जिसमें सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के कॉन्सेप्ट के बारे में बोला गया। उनका नाम था डेविड थोरो, राइट। यहाँ पे डेविड थोरो उनका नेम था। वैसे यहाँ पर स्पेलिंग गलत दिए गए हैं, स्पेलिंग इसके कुछ इस तरीके से आएंगे, डेविड थोरो। तो डेविड थोरो की एसेस को पढ़कर महात्मा गांधी जी को सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में एक तरीके से इंस्पिरेशन मिली। अब यहाँ पे एक और चीज़ याद रखनी है कि महात्मा गांधी जी के द्वारा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है वो कब चलाया गया, 1930 के करीब, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है कि the first Indian selected for Indian civil services बाद, है ना, पहले ऐसे इंडियन कौन थे जिनको इंडियन सिविल सर्विस सिलेक्ट किया गया? वो वैसे रविंद्रनाथ टैगोर के ब्रदर थे, उनका नाम था सत्येंद्र नाथ टैगोर, राइट। उन्होंने जून 1863 के करीब ही अपनी जो है सिविल सर्विसेज को क्लियर कर लिया था। बट हुआ क्या था, उसके बाद सुरेंद्रनाथ बैनर्जी करते हैं जो कि करीब कह लो 1897 के करीब करते हैं, राइट। 1897 या आप कह लो एक तरीके से 1877, 1871 कह लो, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय हो जाएगा। हाँ, 1871 के करीब इन्होंने जो है इंडियन सिविल सर्विसेज को सिलेक्ट किया। तो पहले करने वाले 1603 थे, मतलब सत्येंद्र नाथ टैगोर। तो मैम यहाँ पे क्यों नहीं हमने ये क्यों आंसर टिक किया? रीज़न ये है कि यहाँ पे सत्येंद्र नाथ टैगोर का नाम नहीं लिखा गया, अगर वो लिखा जाता तो हम सत्येंद्र नाथ टैगोर करते, बट यहाँ पे सुरेंद्र नाथ बैनर्जी थे जो कि आपके सेकेंड थे जिन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज को आपका क्लियर किया, राइट। अगला क्वेश्चन हम करते हैं। क्वेश्चन हमारे पास कहता है कि जो सिस्टम है आपका कम्युनल इलेक्ट्रोड इन इंडिया, ये पहली बार इंट्रोड्यूस कब किया गया, राइट। अब देखो, सबसे पहले तो कम्युनल इलेक्ट्रोड सिस्टम क्या था, एक्चुअली हो क्या रहा था, इसका थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बताना चाहूँगी। उस वक्त भारत में ऐसी थी कि एजुकेशन इतना ज़्यादा नहीं था और दो तरीके के, मतलब कह लो कि जो मुस्लिम्स थे वो काफ़ी ज़्यादा पीछे चल रहे थे क्योंकि उन लोगों को एजुकेशन नहीं मिल रही थी, मेजॉरिटी में नहीं थे, हिंदू मेजॉरिटी में थे, उनको एजुकेशन मिल रही थी, वो आगे जा रहे थे। तो मुस्लिम्स में और हिंदू में इस चीज़ का फ़ायदा जो है वो ब्रिटिशर्स ने उठाया, डिवाइड एंड रूल खेला, भाई भाई को अलग करना चाहा और उन मुस्लिम्स को क्या किया, जानबूझकर एक रिजर्व सीट्स दे दी, ठीक है, मतलब इंडियन मुस्लिम को रिजर्व सीट दे दी, किसमें, आपकी municipal municipal and districts board में, और ये दिखाया कि देखो हिंदूज आपके बारे में नहीं सोचते, हम लोग आपके बारे में सोचते हैं।
ओके, तो इस तरीके से उन्होंने क्या किया कि ट्वेंटी मतलब मुस्लिम्स जो हैं अब मुस्लिम सीट्स के लिए वोट कर सकते थे, हिंदू अपनी सीट्स के लिए वोट कर सकते थे। एक से एक तरीके से कम्युनल सिस्टम लेकर आए, एक तरीके से धर्म के ऊपर वो लेकर आए, है ना, सिस्टम। अब ये किस एक्ट में इंट्रोड्यूस किया गया, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। उस एक्ट का नाम होता है Indian council act 1909, right. Indian council act 1909, इसको कई बार हम मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी बोलते हैं, या आप कह लो मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स, ठीक है। ये बेसिकली उस वक्त मॉर्ले मिंटो जो है ये आपके गवर्नर जनरल और आपके सेक्रेटरी थे, दैट इज वाई आपका यहाँ पर इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स बोला जाता है। तो यहाँ पे second will be the right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन कहता है who represented India in the second round table conference. अब देखो सबसे पहले तो तीन कॉन्फ्रेंसेज होती हैं, but second round table conference में किस सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो होती है ना वो बेसिकली आपकी तब होती है जब गांधी जी जो है लॉर्ड इरविन के साथ एक पैक्ट साइन कर लेते हैं। अब ये पैक्ट क्या होता है, किस तरीके से होता है, आगे चलकर बात करेंगे। इसमें कौन रिप्रेजेंट करता है, सरोजनी नायडू, महात्मा गांधी जी भी जाते हैं। इवनली एक क्वेश्चन ये भी आता है कि सारी की सारी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस किसके द्वारा अटेंड की गई, तो वो भी आपको याद रखना है, वो है हमारे बी आर अंबेडकर जी। और यहाँ पर आ, बात होती है सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में अनटचेबिलिटीज़ की, राइट। तो सरोजनी नायडू ने जो है आपका रिप्रेजेंट किया सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में। नेक्स्ट हमारे पास आता है what was the ultimate goal of Mahatma Gandhi salt satyagraha, कि क्या अल्टीमेट गोल था महात्मा गांधी जी के सॉल्ट सत्याग्रह का। देखो महात्मा गांधी जी के सॉल्ट सत्याग्रह का क्या था कि वो भारत को आज़ादी दिलाना चाहते थे। कैसे? अब ब्रिटिशर्स ने मोनोपोली कर ली थी सॉल्ट के ऊपर, है ना। अब मेजरली अगर आप सामने वाले का पैसा जो है इकोनॉमिकली उसको तोड़ोगे तभी तो वो जाएंगे, तो वहाँ पे वो पूर्ण स्वराज चाहते थे, कंप्लीट इंडिपेंडेंस, इसीलिए उन्होंने सॉल्ट सत्याग्रह जो है वो लॉन्च किया। तो यहाँ पर जो है fourth will be the right answer. मैं ऑप्शंस नहीं पढ़ रही हूँ, रीज़न ये है कि बच्चा बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, उतने क्वेश्चंस फिर आप नहीं कर पाओगे। अगला हमारे पास आता है who persuaded the ratings of the R I N यानी कि Royal Indian Navy to surrender on twenty third February nineteen forty six. Twenty third February nineteen forty six को R I N Royal Indian Navy की रेटिंग को आत्मसमर्पण करने के लिए किसने आपका राजी किया? तो ऑप्शन दिए गए हैं महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद, वल्लभ भाई पटेल, एम ए जिन्ना, मोरारजी देसाई या जे बी कृपलानी। तो यहाँ पे अगर हम देखें Vallabh Bhai Patel will be the right answer. Vallabh Vallabh Bhai Patel and M A Jinnah, इन दोनों ने जो है काफ़ी ज़्यादा एफर्ट किए और ये आपका टाइम था फरवरी 1946 का, ऑलरेडी यहाँ पर लिखा ही हुआ है।
अगला हमारे पास क्वेश्चन आता है कि सितंबर 20, ठीक है, 20 सितंबर 1932 को महात्मा गांधी जी ने यरदवाड़ा जेल में आ स्मरण मतलब डेथ जो है, गांधी जी ने एक फास्ट किया था, तब तक फास्ट करेंगे जब तक वो एक तरीके से उनकी डेथ नहीं हो जाती। ये किसके अगेंस्ट किया था? एक कम्युनल अवार्ड था, एक रामसे मैकडोनल्ड अवार्ड था। बेसिकली 1932 में क्या होता है, एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की जाती है अंबेडकर के द्वारा, और एमिनेंट लॉयर और दलित लीडर जो है इनमें आ, मतलब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें अंबेडकर और दलित आ, जो आपके दलित लीडर होते हैं वो जाते हैं। इस कैंपेन के दौरान वो बात करते हैं अनटचेबिलिटीज़ की, एक सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम की, है ना। तो राइट, अब होता क्या है कि गांधी जी जो है ये कम्युनल अवार्ड और ये अनटचेबिलिटी के अगेंस्ट जो है ये दोबारा जेल में वो होते हैं पुणे में 1932 में, और सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम के अगेंस्ट जो है वो आपका फास्ट इनटू डेथ करते हैं। तो ये आपका कम्युनल और award of Ramsay and MacDonald will be the right answer कि इसके अगेंस्ट गांधी जी आपका ये सब करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है in 1939 for the first time Gandhi ji tried out specific techniques of controlled mass struggle in a native state. He allowed a close associate his lead led a satyagraha. Who was he? मतलब क्या है, 1939 में पहली बार गांधी जी ने एक देशी राज्य में निरंतर मतलब एक ऐसी तकनीक अपनाई जिसने वो मास जो लोग हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें साथ किसने दिया महात्मा गांधी जी का? कोई और नहीं थे, वो वल्लभ भाई पटेल ही थे, जिन्होंने महात्मा गांधी जी का इसमें काफ़ी ज़्यादा साथ दिया कि वो राजकोट में जितना भी आपके लोग हैं उनको कंट्रोल कर सकें। तो यहाँ पर आंसर विल भी आएगा वल्लभ भाई पटेल इन राजकोट। देखो यहाँ पे राजकोट भी लिखा हुआ है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, one time associate of Mahatma Gandhi, एक महात्मा गांधी के एक समय सहयोगी, ठीक है, यानी कि एक टाइम पर जो महात्मा गांधी जी के काफ़ी ज़्यादा सहयोग में थे वो उनसे अलग हो जाते हैं। क्यों अलग हो जाते हैं? क्योंकि उन्होंने एक आंदोलन लॉन्च किया होता है, उस आंदोलन का नाम होता है आत्म सम्मान आंदोलन। इस आंदोलन का नाम होता है self respect movement, right. Who was he, वो कौन है? तो इनका नाम होता है ई वी रामस्वामी नायकर। यहाँ पे लिखा भी है, देखो थर्ड ऑप्शन में ई वी रामस्वामी नायकर। इनके बारे में मैं बता देती हूँ कि ये क्या थे, क्या हुआ था। एक्चुअली इनका मानना ये था कि अगर कोई जात अच्छी और बुरी नहीं होती है तो हम किसी चीज़ को अच्छा या बुरा कहते ही क्यों हैं, वाई हम ये चीज़ यूज़ ही क्यों करते हैं सुपीरियर और इन्फीरियर कास्ट, मतलब ये होना ही नहीं चाहिए। तो इन्होंने तमिलनाडु में जो है इस पर्टिकुलर कह लो सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट को, यानी कि आ, किस लिए चलाया था, कास्ट बेस्ड सोसाइटी के अगेंस्ट चलाया था, ठीक है। अब सेकेंडली बात यहाँ पर एक और चीज़ आती है कि आ, इन्होंने जो है एक तरीके से इसको कब चलाया था, 1925 के करीब।
तो ये कौन थे? ए वी रामस्वामी नायकर। क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट को चलाने वाले कौन थे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कहता है the first attempt to introduce a representative and popular element in the government of India was made through. अब मैंने अभी आपको पीछे ही बताया कि एक separate electorate system, representative system जो है वो आपका स्टार्ट किया गया था, राइट right, और वो किसके द्वारा किया गया था, आपका किस एक्ट में किया गया था? इंडियन काउंसिल एक्ट 1909, राइट। तो ये वही है आपका, और ये पॉपुलर एलिमेंट जो है वो आपका Indian council act 1909 will be the right answer. One more thing guys, if you want this PDF, right, अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे मैं आपको लिंक दे दूंगी ऐप का, टंडन क्लासेस ऐप का, आप उस ऐप के थ्रू इसकी पीडीएफ जो है वो ले सकते हो, राइट, विद आंसर आपको मिलेंगी। अगला हमारे पास क्वेश्चन कहता है कि who was the elder brother of Shah Shuja Murad Baksh, ठीक है, कौन थे? अब ये कौन थे ये शाह शुजा मुराद बख्श? बेसिकली आप लोगों को पता होगा कि जो शाहजहां है, है ना, उनके बहुत बेटे थे और एक दूसरे के लड़े भी थे काफ़ी ज़्यादा थ्रोन को लेने के लिए। अब यहाँ पर औरंगज़ेब जो है वो जीते थे। शाह शुजा मुराद बख्श ये दो ब्रदर थे, एक दारा शेख था और एक था आपके औरंगज़ेब। तो यहाँ पर आपका दारा शेख जो है ये एल्डर ब्रदर थे, ठीक है, बस इतना ही याद रखना है और इसमें कोई ऐसी कोई खास बात नहीं है। अगला क्वेश्चन कहता है कि जो विजयनगर एम्पायर है, एक और चीज़, एक और क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है कि विजयनगर एम्पायर जो है इसकी कैपिटल क्या थी, ये आप याद रखना है हम्पी जो है कहाँ पे, कर्नाटका में, ठीक है। ये डाउनफॉल विजयनगर एम्पायर का क्यों हुआ? द रीज़न मेजर ये था कि एक बैटल होती है, बैटल ऑफ तालीकोटा, ये आपकी वो, आ, मतलब लड़ाई की जाती है, इसने विजयनगर एम्पायर इसके बाद इसमें वीक होता जाता है, ठीक है। एक और चीज़, बैटल ऑफ तालीकोटा का ईयर पूछा जा सकता है कि कब होती है, ये होती है 1565 के करीब, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि जो महाराजा सवाई जयसिंह है जयपुर के, has not built the observatory at. अब ये क्या है, महाराजा जय सवाई जो सवाई सिंह है, आपको जयपुर सिटी को आपने सुना होगा कि ये पिंक सिटी बोला जाता है। रीज़न क्या है कि वहाँ पे जितनी सारी बिल्डिंग्स हैं वो सारी पिंकिंग कलर है। तो महाराजा सवाई जय सिंह जो है इन्होंने सारी पिंकिश कलर की बिल्डिंग्स जो है वो बनाई हुई हैं। अब इनके द्वारा ऑब्जर्वेटरी भी बनाई गई जिससे वो नज़र रखते थे अपने आसपास के क्षेत्र में। कहाँ कहाँ पर ये ऑब्जर्वेटरी थी ये मैं आपको बता देती हूँ, फिर आपको आंसर पता लग जाएगा। One is Delhi, second is Mathura, third is Varanasi, right, fourth is Ujjain, fifth is आपका जयपुर। तो आप देख लीजिए क्या वाराणसी है, बिल्कुल है मैम। क्या यहाँ पर उज्जैन है, है, मथुरा है, बट इलाहाबाद नहीं है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर आएगा वो क्या आएगा, इलाहाबाद में ऑब्जर्वेटरी नहीं थी। अगला क्वेश्चन कहता है एन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, एक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है जिसका नाम है नोन एज दीवाने कोही, ये किसके द्वारा क्रिएटेड किया गया? ये तुगलक डायनेस्टी में क्रिएटेड किया गया था ताकि कल्टीवेशन जो है वो दोआब में, दोआब का मतलब क्या होता है, दो रिवर के बीच, मतलब रिवर के रिवर को अलग करने वाला आपका एरिया, राइट। तो यहाँ पे आ, मतलब एक आप कह लो कि एक एरिया यहाँ बीच में जो रिवर आती है तो आप कह देते हैं इसको, तो मोहम्मद बिन तुगलक जो है इन्होंने ये ऐसा सिस्टम जो है दीवाने को ही जो है वो इंट्रोड्यूस किया था। तो यहाँ पर अगर हम राइट आंसर के बारे में बात करें वो क्या आएगा हमारा, Mohammad bin Tughlaq, right. Next question के बारे में बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है, क्वेश्चन हमारा कहता है which one of the following painters of Jahangir region was conferred the title of Nadir ul Asra. ठीक है, अब किसने जो है, किस पेंटर ने जो है आपका जहांगीर रीजन में उसको ये टाइटल मिला नादिर उल असरा। तो जहांगीर के टाइम पर सबसे ज़्यादा अगर आप देखोगे पेंटिंग्स आ गई, जैसे अकबर के टाइम पर बहुत सारी बिल्डिंग्स बनी, वैसे जहांगीर के टाइम पर बहुत सारी पेंटिंग्स बनी। तो एक पेंटर थे, इनका नाम था उस्ताद मंसूर, राइट। तो उस्ताद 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 मंसूर जो है इनको ये टाइटल मिला नादिर उल असरा का। तो यहाँ पर second will be the right answer, right. अगला क्वेश्चन कहते हैं इनमें से कौन सा मॉन्यूमेंट जो है पिंक इन कलर है? तो हवा महल है जो कि जयपुर में है, इसको कई बार ही हम palace of palace of winds भी कहते हैं, और ये काफ़ी रेड और पिंक कलर में है और ये जयपुर में है। महाराजा सवाई प्रताप सिंह के द्वारा इसको बिल्ड किया गया था 1799 में, राइट। अगला क्वेश्चन आता है कि जो गुरिल्ला वॉरफेयर है इन इंडिया सेवनटीन सेंचुरी में, इस कॉन्सेप्ट को जो है किसने अप्लाइड किया? ये कॉन्सेप्ट को अप्लाइड करने वाले कौन थे? वो थे छत्रपति शिवाजी महाराज। ये पहले पहले थे, इन्होंने गुरिल्ला वॉरफेयर जो है आपका इंट्रोड्यूस किया। Again a very easy question guys. Dash was the first Muslim ruler of Delhi. इनमें से कौन से पहले फर्स्ट मुस्लिम रूलर थे? तो ये आपके थे पहले फर्स्ट मुस्लिम रूलर पूछा गया है, तो यहाँ पर वो थे कुतुबुद्दीन ऐबक। दिल्ली में आपकी स्लेव डायनेस्टी सबसे पहले आई थी और ये डायनेस्टी जो है 1206 से लेकर 1290 तक चलती है, ठीक है, और इनका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, राइट।
ओके, चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आता है, एक second, right, the Grand Trunk Road, ठीक है, built by Sher Shah Suri connects. अब देखो सबसे पहले दो बातें याद रखनी है कि जो ग्रैंड ट्रंक रोड है किसके द्वारा बिल्टअप किया गया था, शेरशाह सूरी के द्वारा। अब ये किसको कनेक्ट करता है, ये आपका कनेक्ट करता है ला-, लाहौर और ईस्ट बंगाल को। Who was a Sher Shah Suri, कौन थे? देखो होता क्या है कि भारत में 1526 में आपका बाबर आता है, बाबर संभालता है। उसके बाद 1530 में उनका बेटा हुमायूं आ जाता है। बट हुमायूं जो होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर लीडर होता है, उसको एक अफगानी रूलर के द्वारा हरा दिया जाता है जिनका नाम होता है शेरशाह सूरी, सूर एम्पायर। तो होता क्या है कि उसके बाद वो भारत में रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा कनेक्शन इस्टेब्लिश करते हैं, कुछ काफ़ी चीज़ें बनाते हैं, उनमें से ग्रैंड ट्रंक रोड होती है। तो ये थे आपके शेरशाह सूरी की थोड़ी बहुत कहानी। तो यहाँ पे लाहौर और East Bengal will be the right answer, right. Next question की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि which among the following foreign countries was first one to trade with India. इनमें से कौन सी ऐसी फॉरेन कंट्री है जिसने पहली बार आपका इंडिया के साथ ट्रेड किया? तो ये कौन थे आपके? ये थे आपके पोर्चुगल्स। अब भारत में बहुत सारी कंपनीज आई, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आती है 1600 में, पोर्चुगीज आपके कब आते हैं? वास्को डिगामा आता है 1498 के करीब, तो दैट इज वाई पहले पोर्चुगीज आए। फिर उसके बाद 1602 में आपके कौन आते हैं? आपके आते हैं डच। 1616 में यहाँ पे आपके आते हैं दानिश। फिर उसके बाद आपके जैसे फ्रेंच होते हैं फ्रांस से, वो आते हैं आपके 1664 के करीब। ऐसे आपकी भारत में बहुत सारी कंपनीज आती हैं ट्रेड करने के लिए, और उनमें से पहले सबसे पहले आपका एक आते हैं पोर्चुगीज। अगला हमारे पास क्वेश्चन आता है which monument is known as a dreams in stone. इनमें से कौन सा मॉन्यूमेंट है जिसको ड्रीम्स इन स्टोन बोला जाता है? देखो ड्रीम इन मार्बल तो है आपका, किसको बोला जाता है? ताजमहल को। और ड्रीम्स इन स्टोन जो है ये फतेहपुर सिकरी में है, यहाँ पर, अ, अकबर के द्वारा इसको बनाया गया था पंच महल, और यहाँ पर रानियाँ रहती थी, तो यहाँ पर fourth will be the right answer. I hope आप आज के जितने भी हमने क्वेश्चंस किए हैं मॉडर्न HISTORY के आपको काफ़ी अच्छे लगे हों। In the next video, upcoming video, ऐसे ही आपके आगे मैं क्वेश्चन फर्दर कंप्लीट करवाऊंगी। Thank you very much, have a great day.